नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएँगे आधा कटोरी सूजी से बहुत टेस्टी और अलग तरीके का नाश्ता। उसके लिए यहाँ पर हम आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा सूजी लिए हैं। तो एकदम बारीक वाला सूजी है। आपके पास अगर बारीक वाला सूजी नहीं हो तो मिक्सी में पीस सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक कढ़ाई ले लिए हैं। तो हमारा आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा सूजी था तो हम डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। तो हम एक कटोरी पानी डाल दिए हैं, लेकिन आधा कटोरी पानी हम और डालेंगे, पूरा डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। तो पानी को हम थोड़ा हल्का गर्म होने देंगे और यहीं पर हम क्या करेंगे, आधा चम्मच नमक डाल देंगे ताकि नमक हमको बाद में भी डालना है, इसलिए थोड़ा कम ही नमक डालेंगे। और एक चम्मच हम तेल डालेंगे। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं वही डालें और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो पानी में हमारा हल्का उबाल आने लगा है, देख सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके सूजी डालेंगे। आधा कटोरी हम सूजी लिए थे तो थोड़ा थोड़ा करके ही सूजी डालेंगे, नहीं तो लम्स या गुठलियाँ बन जाएगी। तो इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। तो हम सारा सूजी को डाल दिए हैं। अब इसको इसी तरीके से चलाते हुए हम एकदम डो की तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एकदम हम डो की तरह बना करके तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं बिल्कुल डो बन गया है। तो इसको हम क्या करेंगे, 10 मिनट के लिए ढक करके रख देंगे ताकि सूजी हमारा अच्छे से सेट हो जाए। तो जब तक हमारा सूजी ठंडा हो रहा है तब तक हम छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम एक कढ़ाई लिए हैं, इसी कढ़ाई में हम स्टफिंग बनाएंगे। तो सबसे पहले हम दो चम्मच तेल डाल देते हैं और तेल को गर्म होने देंगे। तो तेल गर्म हो चुका है तो आधा चम्मच हम जीरा डाल देते हैं और जीरा चटक गया है। तो यहीं पर हम दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट लिए थे, उसे डाल देते हैं और थोड़ी देर इसको हम भून लेंगे कुछ सेकेंड के लिए।
तो थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो दो प्याज को हमने बारीक काट लिए हैं तो उसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और प्याज को ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का ही भूनेंगे। तो प्याज भूनते समय हम गैस के फ्लेम हाई ही रखेंगे ताकि जो इसमें नमी होगा वो ख़त्म हो जाए। बहुत सारा नमी होता है प्याज में, इसीलिए हम हाई फ्लेम पर ही भूनेंगे। तो एक से दो मिनट हम इसे भून लिए हैं और प्याज में जो नमी था वो ख़त्म हो चुका है। तो इसमें हम चटपटा टेस्ट देने के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम एक चौथाई हल्दी पाउडर डाल देते हैं और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल देते हैं और यहाँ पर हम आधा चम्मच चाट मसाला डाल देते हैं। इससे नाश्ता का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और यहीं पर हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि प्याज और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। तो सबको हम अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और यहाँ पर हम थोड़ा सा पनीर लिए हैं, इसको हम कद्दूकस कर लिए हैं तो इसको भी डाल देते हैं। तो अगर आपके पास पनीर नहीं हो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और सिर्फ़ प्याज से भी इस मसाला को बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा बन करके तैयार होता है। तो यहीं पर हम थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुछ सेकेंड के लिए इसे भून लेंगे। तो यहाँ पर हम अच्छे से भून लिए हैं कुछ सेकेंड के लिए तो इसे हम एक प्लेट में निकाल देते हैं। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं, अब ठंडा होने के लिए रख देंगे, तब तक सूजी को देख लेते हैं। तो देखिए सूजी हमारा ठंडा हो चुका है, लेकिन हल्का गर्म ही है। तो हम गर्म में ही मसलेंगे ताकि ये अच्छे से चिकना हो जाए। तो इसको हम अच्छे से मसल करके चिकना कर लेंगे। तो देखिए कितना चिकना बन कर के तैयार हो गया है। तो हम हाथों में तेल लगा लिए हैं। अब इसमें से हम थोड़ा मिश्रण उठाएँगे। जिस तरह हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं, सेम उसी तरह से बना लेंगे इस तरीके से। और हथेली पर रख करके इसको इस हथेली पर रख करके चपटा कर देंगे। आप चाहे तो इसको कचौड़ी का शेप देकर भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बहुत अच्छा से बन जाता है। तो हम इस तरीके से कर देंगे। और जो हम पनीर और प्याज का स्टफिंग बनाए हैं उसमें से इस पर रखेंगे। तो हम डेढ़ चम्मच स्टफिंग डाल रहे हैं। आप जितना डालना चाहे डाल सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम कर देंगे और इस तरीके से हाथों से दबाते हुए बना लेंगे अच्छे से। तो इसको स्टफिंग को भीतर करते जाएँगे, इस तरीके से अंदर दबाते हुए इस तरीके से हम कर लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा से बन करके तैयार हो गया है।
तो इसी तरीके से हम बाकी का भी बना लेते हैं नाश्ता को। तो हमारा चार नाश्ता बन कर के तैयार हो चुका है। तो इसको हम एक को उठाएँगे और इस तरीके से चिमटा लिए हैं। तो ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है। तो इस तरीके से हम दबाते हुए डिज़ाइन दे देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लावर बन करके तैयार होता है। तो अगर आप घर पर इस तरीके से नाश्ता बनाते हैं तो आपको बच्चों बाहर का नाश्ता लाना भूल जाएँगे और घर पर ही बनवा कर खाना पसंद करेंगे। बहुत ही अच्छा बन कर के तैयार होता है। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए हमारा कितना अच्छा डिज़ाइन बन कर के तैयार हो रहा है। तो इसी तरीके से घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं, देख सकते हैं कितना आसानी से बन रहा है। तो एक नाश्ता हमारा बन कर के तैयार हो चुका है। अब बाकी का नाश्ता हम इसी तरीके से बना कर के तैयार कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा दिखने में फ्लावर जैसा लग रहा है। तो बाकी का भी नाश्ता को हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं गैस के पास, इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम एक एक नाश्ता को डालेंगे। तो इस तरीके से हम डालेंगे, जितना कढ़ाई में आएगा उतना। तो हमारा चारों नाश्ता एक साथ कढ़ाई में आ चुका है, थोड़ा अलग हो गया है। तो उस पर हम थोड़ा थोड़ा तेल डालते जाएँगे इस तरीके से, तो अपने आप अंदर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम डालते जाएँगे ताकि ऊपर का हिस्सा भी हम अच्छे से पक जाए। तो देखिए अपने आप अंदर तेल के अंदर आ गया। तो इसी तरीके से दो मिनट बाद हम इसे पलटेंगे। तो दो मिनट हो चुका है तो इसे हम पलट देते हैं। देख सकते हैं एक तरफ बहुत ही अच्छा से पक चुका है। तो इसे हम दूसरी तरफ से पलट दिए हैं। इसी तरीके से उलटते पलटते हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से पका लेंगे। तो चार से पाँच मिनट पकाते हुए हमको लग चुका है और देख सकते हैं कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं, देख सकते हैं। तो लीजिए हमारा सूजी का स्पेशल नाश्ता बनकर के तैयार हो चुका है। देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। तो अगर मेरा नाश्ता बनाने का तरीका आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो प्लीज़ कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।